पद्म पुराण में माघ मास के महात्म्य का वर्णन करते हुए कहा गया है कि पूजा करने से भी भगवान श्री हरि उतने प्रसन्न नहीं होते जितने कि माघ के महीने में स्नान मात्र से होते हैं। इसीलिए सभी पापों से मुक्ति और भगवान वासुदेव की प्राप्ति के लिए प्रत्येक मनुष्य को माघ मास में स्नान करना चाहिए। माघ मास में एक पौराणिक कथा आती है। नर्मदा नदी के तट पर शुभव्रत नामक एक विद्वान ब्राह्मण रहते थे, लेकिन वे काफ़ी लालची थे और इनका लक्ष्य किसी भी तरह धन कमाना था और ऐसा करते करते ये समय से पूर्व ही वृद्ध दिखने लगे, कई बीमारियों की चपेट में आ गए और इस बीच उन्हें अंतर्ज्ञान हुआ कि उन्होंने पूरा जीवन तो धन कमाने में बिता दिया, अब जीवन का उद्धार कैसे होगा। इसी क्रम में उन्होंने माघ माह में स्नान का महत्व बताने वाला एक श्लोक श्लोक याद आ गया। इसके बाद स्नान का संकल्प लेकर ब्राह्मण नर्मदा नदी में स्नान करने लगे। करीब नौ दिनों तक स्नान के बाद उनकी तबीयत ज़्यादा खराब हो गई और मृत्यु का समय आ गया। वे सोच रहे थे कि जीवन में कोई सत्कार्य ना करने के कारण उन्हें नर्क का दुख भोगना होगा, लेकिन वास्तव में मात्र नौ दिन तक माघ मास में स्नान करने के कारण उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई। इसी क्रम में पूर्णिमा के दिन एक व्रत कथा सुनी जाती है। इस व्रत कथा को सुनने से पूर्णिमा व्रत आपका पूर्ण होता है। कांतिका नगर में धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण अपना जीवन भिक्षा मांगकर निर्वाह करता था। उसकी कोई भी संतान नहीं थी। एक दिन उसकी पत्नी नगर में भिक्षा मांगने गई, परंतु सभी ने उसे बांझ कहकर भिक्षा देने से इनकार कर दिया। फिर किसी ने ब्राह्मण दंपति को सोलह दिन तक माँ काली की पूजा करने को कहा। उन्होंने विधि पूर्वक पूजा आराधना की। तब उनकी आराधना से प्रसन्न होकर माँ काली ने दोनों को संतान प्राप्ति का वरदान दिया और कहा कि अपने सामर्थ्य के अनुसार प्रत्येक पूर्णिमा को तुम दीपक जलाओ। इस तरह हर पूर्णिमा के दिन तक दीपक बढ़ाते जाना, जब तक कम से कम बत्तीस दीपक ना हो जाए। इसके बाद ब्राह्मण ने अपनी पत्नी को पूजा के लिए पेड़ से आम का कच्चा फल तोड़कर दिया और उसकी पत्नी ने पूजा की। फलस्वरूप वह गर्भवती हो गई, एक पुत्र को जन्म दिया। इसका नाम देवदास रखा। देवदास जब बड़ा हुआ तो उसे अपने मामा के साथ पढ़ने के लिए काशी भेजा। काशी में धोखे से देवदास का विवाह हो गया। अब देवदास ने कहा कि वह अल्पायु है, परंतु फिर भी जबरन उसका विवाह करवा दिया। कुछ समय के बाद काल उसके प्राण लेने आए, लेकिन ब्राह्मण दंपति ने पूर्णिमा का व्रत रखा था, इसीलिए काल उसका कुछ बिगाड़ ही नहीं पाया। और तभी से कहा जाता है कि पूर्णिमा के दिन व्रत करने से संकट से मुक्ति मिलती है और सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इसीलिए सबको पूर्णिमा के दिन व्रत तो रखना ही चाहिए, साथ ही दीपक भी जलाना चाहिए नदी के किनारे। बत्तीस पूर्णिमा तक एक दीपक, अगले पूर्णिमा को दो दीपक, फिर अगले पूर्णिमा को तीन दीपक, इस तरह से बत्तीस पूर्णिमा तक जाए तो जीवन के सारे कष्ट मिट जाते हैं। माघी पूर्णिमा का महत्व के बारे में कहा गया है कि संगम पर माघ मेले में जाने और स्नान करने का विशेष महत्व है और पुराणों के अनुसार माघ माह में पूर्णिमा के दिन देवतागण धरती पर आते हैं और गंगा में स्नान करते हैं। इस शुभ संयोग में दान, पुण्य और मंत्र जप करने से देवताओं को प्रसन्न किया जाता है। पुराणों के अनुसार माघ पूर्णिमा के दिन स्वयं भगवान श्री विष्णु गंगा जल में निवास करते हैं और इस दिन गंगा स्नान करने से भगवान श्री हरि की कृपा भी मिलती है। धन धन संपदा, लक्ष्मी, सुख, ऐश्वर्य और उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। माघी पूर्णिमा पर गंगा और अन्य पवित्र नदियों, सरोवर तट पर स्नान करके तिलांजलि देना चाहिए, पितृतर्पण करना चाहिए, फिर दान दक्षिणा कर बत्तीस गुना फल मिलता है और इसीलिए इसे माघी पूर्णिमा कहते हैं। साथ ही माघी पूर्णिमा को बत्तीसी पूर्णिमा भी कहा जाता है। दान करने से सभी तरह के संकट भी मिटते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस पूर्णिमा पर माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप जरूर करें ताकि घर में धन, धान्य, संपत्ति, समृद्धि बढ़ती चली जाए। माँ लक्ष्मी को पीले और लाल रंग की सामग्री अर्पित करें तो वो बहुत प्रसन्न होती हैं। प्रयाग में माघ मास के अंदर तीन बार स्नान करने से जो फल मिलता है वह पृथ्वी में दस हजार अश्वमेघ यज्ञ करने से प्राप्त होता है। हर हर महादेव। धन्यवाद।